सब्सक्राइब करें सब्सक्राइब करें सब्सक्राइब करें सब्सक्राइब करें मुझे वो कुछ दिन पहले का दिन याद आ गया जब मैं स्टूदेंस रियाक्शन लेने के लिए स्कूल्स में जा रहा था और बच्चे स्टूदेंस लड़के रड़किया रो रहे थे बहुत लोगों को मैंने सब्सक्राइब करें सब्सक्राइब करें गौर करो आप लुग पूस युनिक काम यह क्या कि स्टूदेंट को डाइवड करने के लिए टीचर स्टूदेंस सब को डाइवड करने के लिए क्या कर दियाocy फानन फानन में कल देर रात निकाल दिया term 2 का sample paper, यानि कि आप फसे रहो, उल्जे वे रहो, परिशान रहो, और अपने आपको इंगेज करके रखो, और तब तक किसको time मिल जाए? सिबसी को, सिबसी को एक time मिल गया, अपने आपको patch up करने के लिए, अपने गलतियों को cover up करने के लिए, term 2 का sample paper guys, जिसने भी देखा होगा, उसने एक चीज़ notice किया होगा, कि आम तोर पे सिबसी ने क्या कहा था, सिबसी का कहना ये था कि भाई, आपका जो term 2 होगा, वो subjective based मतलब, जिसमें की short, very short, long, सभी type के question answer, मतलब, सब कुछ included होगा, और एक question paper, जो है, उसे माना भी यही जाता है, देखा भी यही जाता है, कि सारे type के questions, उसके अंदर included है, अब students का भी, एक नया funda, एक नया issue, create हो गया है, क्योंकि मैं हर अपने students के साथ में touch में हूँ, तो I can feel that thing, कि भाई, एक बड़ा सवाल उठा कि सर, MCQ questions जो है, वो एक number वाले, यहां तो सर, missing है सर, है ही नहीं, दो number वाले है, तीन number वाले है, extra वाले है, लेकिन, एक number, MCQ वाला यहां पर दिखी नहीं रहा है, तेरा 14 ही question है, लेकिन, MCQ missing है, तो सर, यह क्यों हुआ, ऐसा क्यों students है, सवाल है, और valid question है, मैं इस पे agree करता हूँ guys, अभी यहां पे, एक जो अभी COVID का situation है, आपको क्या लगता है, मैं आप से पूछ रहा हूँ, आप लोगों को क्या लगता है, exam term 2 का, अगर सिबसी लेती है, तो कब तक लेगी, comment section में मुझे जरूर बताना, मैं बताओ, term 1 होगा, November, December में, सिबसी ने उसे शुरू कब क्या, November 30 तारिक से, चला कब तक, पूरा December एक तरह से चला, more or less हम लोग कह सकते हैं, अब term 2 का conduction, अगर आप सब यह सोचते हो, कि उसका conduction, March में हो पाएगा, जैसा कि सिबसी के circular में था, कि March, April में होगा, अगर आप यह सोचते हो तो मुझे लगता है, आप सब लोग बहुत गलत हो, term 2 का conduction, March के बीच में नहीं हो सकता, जिस तरह का सिनारियो है, नहीं हो सकता, अचानक से COVID धराम से नीचे गिर जाए, एकदम cases खतम हो जाए, तो भले ही हो जाए, लेकिन उसके chances point भी नहीं है, क्योंकि कल का news मेरे पास में मैंने पढ़ा की, अमेरिका में एक दिन में 10 लाग cases निकल करके आए, COVID के, can you believe that thing, अगर हम पिछले 24 घंटे की बात करें, तो 2.65 लाक्स जो है, वो cases है, इंडिया में, 27 परसंट का increase देखा जा रहा है, इसका मतलब क्या हुआ, कि आपके term 2 के exams जो होते हैं, वो होंगे कब त मार्च के end last week में होगा, शुरू हो करके April पूरा जाएगा, लेकिन इसमें problem किस के लिए create हो रहा है, problem create हो रहा है, उन सभी लाखो students के लिए, जिनको अपने future को आगे रखना है, जिनको अपने future पे काम करना है, issue वहां से create हो रहा है, अब आप सोचों कि अगर आपका सपना ह जेई, नीट वगरा, exams को crack करने का, तो student यहर पढ़ेगा कैसे free, और पहले बात पढ़ाई कैसा हो रहा है, online classes पे based हो रहा है, जहां अभी classes चल भी रहे हैं, तो अगर आप गौर करो, उन classes का स्थितिक क्या है, किसी भी student को पूछो, मैंने बहुत students से इस बारे में बात किया, आप लोग भी comment section में मुझे बताओ, सब का कहना है, सर एकदम fast way में complete हो रहा है, मतलब ऐसा लग रहा है, जैसे गाड़ी दोड रही है, तो मतलब एक चीज मेरे समझ में नहीं आया, exam pass करवाना है, या knowledge देना था, बच्चों को, वैसे guys मैं आपको बताऊं, CBC का कहना है, ऐसा ज़री नहीं है, हो सकता है, हो सकता है कि objective भी हो, मतलब everything will depend upon the corona cases, covid का situation क्या होगा, इसके ओपर depend करेगा, objective होगा, या subjective exam होगा, अभी फिलहाल के लिए subjective question sample paper निकल गया है, और उस पे हमें चलना भी होगा, लेकिन ये अभी भी शक के जारे में है, वैसे guys मैं आपको बता हो गया, सरदी खासी हो गया, होस्टल खाली करा दिया गया, आनन फानन, मतलब ये ये बहुत अजीब है, कि मतलब जैसे ही कुछ हो जाए, फड़ा होस्टल खाली करा दो, ठीक है, college खाली करा दो, बच्चों को घर बेज दो, ये चीज हो गया, 15-31 जनवरी तक की जितने भी exam थे, उनको postpone कर दिया गया है, सारे चीज़ों को, और वैसे गाईज आपको याद होगा, मैंने आपको एक update दिया था, कि AKTU, यानि कि अब्दुलकलाम, APJ अब्दुलकलाम Technical University जो है, वहाँ पे भी online exam कर दिया गया है, महरास्टर में भी, वहाँ के जो education, जो minister है, उधर सामन सर, higher education minister, उन्होंने भी, महरास्टर में, जितने भी universities हैं, private colleges हैं, colleges हैं, सारे exams को online कर दिया है, तो ये एक बड़ा मुद् है, कि अभी बिना syllabus reduction का, सिर्फ students को busy रखने के लिए, sample paper को release किया गया, ये थोड़ा सा shocking है, term one का result पहले आ सकता था, वो नहीं आया, वो भी shocking है, और अभी भी students के मन में, अभी भी सवाल है, कि यार term one का result आ जाएगा, कल आएगा, परसो आएगा, या अभी भी आजाएगा, nobody knows, तो ये सिनारियो है, ये है सिबसी की अजीब लीला, guys, अभी हमें इसी condition से निकल करके निकलना है, बच्चों, हम सभी को इसी पर काम करना है, आपको भी, मुझे भी हम सब को, और हमें इस से निकलना है, बाहर, चेके, so, सारे negativity के बीच में, मैंने आपको सारे negative चीज़े या positive चीज़े, सभी चीज़े मैंने आपको बताया, सिनारियो इस वक्त क्या है, वो भी बताया, लेकिन हमें term 1 वाले गलती में नहीं पढ़ना है, term 1 में जिस तरह से हम लोग फस गए थे, लाखो students फसे थे, चेके, अब हमें उस पर नहीं पढ़ना है, हमें सीधा-सीधा अ मिलना शुरू हो दाएगा, आज से भी, आज भी मैं कुछ दूँगा, आज सुभभ भी मैंने कुछ दिया है, लगातार हम उसके लिए playlist भी create कर देंगे, आपको हमारी दोनों चैनल, ये चैनल भी और हमारा दूसरा official channel for studies भी आपको पूरा help करेगा, so guys, stay tuned with us, बने रहना है ह एक दम हमत नहीं आड़ना है और आगे बढ़ना है, मिलते हैं नेक्स वीडियो में, this is all from my side, जै हिंद, जै भारत